नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप लोग पोलिटी gk की भी डिमांड कर रहे थे कि सर पोलिटी के भी क्वेश्चन लाइए। पोलिटी के 40 क्वेश्चन लेकर मैं हाजिर हूं आपके सामने। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, आपके परिवार वाले भी स्वस्थ होंगे। कोरोना के इस काल में सभी स्वस्थ रहें ऐसी ही आशा है। और आपको अपना ख्याल रखना है, परिवार वालों का ख्याल रखना है, साथ ही साथ पढ़ाई भी करनी है। तीनों चीज़ों को एक साथ लेके चलना है। तो प्लीज़ अपना ख्याल रखना, फैमिली मेम्बर्स का भी ध्यान रखो और साथ साथ पढ़ाई भी करते चलो। चलो स्टार्ट करते हैं टेस्ट को। 40 क्वेश्चन है, 40 में से आपका टारगेट है 30। सिर्फ 30 नंबर यदि आप लेके आ गए तो आपका पोलिटी बहुत अच्छा है। स्टार्ट करते हैं। लास्ट में कमेंट करके बताना कि आपके कितने क्वेश्चन सही गए पोलिटी के, ठीक है। पहला क्वेश्चन, निम्न में से किस उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुए हुई थी? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका Krishnakant ji, option number A बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। आपका ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक कब कानून बनता है? तो संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक कब कानून बनेगा? जब राष्ट्रपति के अनुमोदन उस पर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर यहां पर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है इनमें से किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय एवं उसकी आत्मा कहा गया है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा संवैधानिक उपचार का अधिकार है, इसको संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज्य व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो पंचायती राज व्यवस्था को 73वें संविधान संशोधन ऑप्शन नंबर सी के द्वारा जो है संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, लिखित संविधान की अवधारणा सबसे पहले किस देश ने पेश की थी? तो सबसे पहले ये अवधारणा फ्रांस ने पेश की थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो क्वेश्चन आपसे नहीं बने उसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना। भारत में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 280 में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? तो मौलिक अधिकार में संशोधन कर सकता है केवल संसद। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो यहां पर सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर अनुच्छेद नंबर 40 जो है सर, राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। निम्न में से राज्यों से लोकसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो राज्य से टोटल 530 यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है? तो लोकसभा का सबसे बड़ा लद्दाख जो है निर्वाचन क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार को किस देश के संविधान से लिया गया? तो मौलिक अधिकार लिए गए हैं अमेरिका से। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होगी यदि वह राज्यसभा का मेंबर हो? देखो, यदि आप लोकसभा से चुन के आए आओगे तो 25 वर्ष में भी बन सकते हो, लेकिन यदि आप राज्यसभा से चुनकर आते हो तो आपकी 30 साल की उम्र होनी चाहिए कम से कम। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति पर महाभियोग संविधान के अतिक्रमण करने पर, मतलब ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? ये क्वेश्चन अब अपडेट हो गया है, लेकिन पुराने समय के हिसाब से दो आंसर सही था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो सही आंसर है राज्यपाल को त्यागपत्र सौंपना है तो राष्ट्रपति को सौंपेगा राज्यपाल अपना त्यागपत्र। कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? तो इसका निर्णय करेंगे विधान सभी विधानसभा के अध्यक्ष। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी विधान परिषद की सदस्य संख्या उस राज्य की विधानसभा सदस्यों की संख्या के कितने से अधिक नहीं हो सकती? तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों को नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा आयरलैंड से लिया गया है राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से योजना आयोग का प्रतिस्थापना किस से हुआ है? तो योजना आयोग अब चेंज होकर नीति आयोग हो गया। आपको कमेंट करके बताना ये किस पीएम के शासनकाल में हुआ था योजना आयोग से नीति आयोग। और यदि आपको सन पता है तो सन भी कमेंट करके बताइए कि योजना आयोग से नीति आयोग कब बना। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य कौन सा है? तो भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य आपका आंध्र प्रदेश यहां पर सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य का क्षेत्र घटाया बढ़ा सकता है? तो राज्य का क्षेत्र घटाना बढ़ाना या किसी नए राज्य का निर्माण करना संसद, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। आपको पता है किस अनुच्छेद के तहत होता है? यदि पता है तो कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने लोगों को पता है। निम्नलिखित में से संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किस भा-, भाग में दिया है? तो संघीय न्यायपालिका भाग पांच बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार B N Rao, option number B बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत के विभाजन के बाद संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो सही आंसर हो जाएगा टू नाइन नाइन, दो सौ निन्यानवे। प्लीज वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, देख लीजिए क्वेश्चन बहुत ही शानदार लेकर आया हूं, लाइक देख लीजिए क्या है नहीं, और चैनल पर नए हैं तो हमसे जुड़ जाइए ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ने के लिए। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश के बाहर हों तो उस स्थिति में कार्यभार कौन सा ग्रहण करेगा? तो सही आंसर हो जाएगा chief justice of India, supreme court का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो लोक लेखा समिति में सही आंसर हो जाएगा 22 सदस्य होते हैं, option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक किसकी अनुमति के बिना नहीं प्रस्तुत किया जा सकता? तो सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल के अनुमति के बिना। राज्यपाल राज्य का मुखिया होता है। जैसे आपको पता है प्रथम व्यक्ति कौन होता है देश का? राष्ट्रपति। राज्यपाल जो है जब तक अनुमति नहीं देगा आप धन विधेयक की जो है प्रस्तुति नहीं कर सकते। किसी निम्न में से मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का में सक्षम कौन है? मौलिक अधिकार में केवल संसद जो है सक्षम है संशोधन करने में। संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है, तो भारत है ऑप्शन नंबर राज्यों का संघ, सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में लाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कैबिनेट समिति का क्या अर्थ है? तो कैबिनेट समिति क्या होती है? एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था होती है। यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा गया है, निम्न में से कौन भारत के संविधान की कोई विशेषता नहीं है? तो भारत के संविधान की दोहरी नागरिकता नहीं है, एकल नागरिकता है भारत में, है ना। बाकी एकीकृत न्यायपालिका है, आपातकालीन प्रावधान भी हमारे संविधान में और मौलिक कर्तव्य भी है हमारे संविधान में। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को निकालने के लिए कौन जिम्मेदार है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर सही आंसर है राष्ट्रपति केवल कर सकता है ये चीज। अगला क्वेश्चन, राज्य विधानसभा द्वारा पारित एक साधारण विधेयक अधिकतम अवधि के लिए विधान परिषद द्वारा विलंबित हो सकता है कितने महीने? तो ज्यादा से ज्यादा चार महीने के लिए विलंबित हो सकता है। सामूहिक जिम्मेदारी से मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार है किसके प्रति? तो मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार है, याद रखना। अगला क्वेश्चन, निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार के लिए कितना समय दिया जाता है? तो दो सप्ताह मिलते हैं, चौदह दिन मिलते हैं। राष्ट्रपति बनना है तो चुनाव प्रचार के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी एक वह मूल आधारिका है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ है? तो भारतीय संविधान जीओआई 1935 बोलते हैं। जीओआई का फुल फॉर्म होता है government of India act, Hindi में भारत शासन अधिनियम बोला जाता है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो उस भाग नंबर चतुर्थ में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। ये क्वेश्चन आपसे कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और ये रहे आपके पूरे 40 क्वेश्चन। अब तुरंत जल्दी से जिसने पूरा वीडियो देखा है, एक मिनट रुक जाइए, कमेंट करके मुझे बताइए आपके कितने क्वेश्चन सही गए। दूसरी चीज, आपको बताना है मुझे संविधान को कब पूरी तरीके से अंगीकृत किया गया, अंगीकृत किया गया, ये कमेंट करके बताइए। देखते हैं कितने लोगों ने पूरा वीडियो देखा और प्लीज जरूर कमेंट करिएगा लगभग कितने क्वेश्चन आपके सही गए। ऐसे ही वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दो फटाफट। सभी जितने भी लोग अभी हैं देख रहे हैं मुझे, शेयर जरूर कर देना व्हाट्सएप ग्रुप में। मिलता हूं मैं आपसे आगे ऐसे ही अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।